नमस्कार विद्यार्थियों, Ghatna Chakra current affair magazine के जनवरी 2024 के सार संग्रह के वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इससे पहले जो हमारे वीडियोस थे जनवरी से लेकर दिसंबर 2023 तक के, अगर आपने हमारे घटना चक्र के current affairs के एमसीक्यूज, सार संग्रह और एक्सप्लेनेशन वीडियो अगर आपने नहीं देखे हैं तो आई बटन पर क्लिक करके उन सभी वीडियोज़ की प्लेलिस्ट को जाके देख सकते हैं। इस सार संग्रह की वीडियो हम पॉइंट्स जो कवर करने वाले हैं पूरे मंथ के अंदर, अंतर्राष्ट्रीय current affairs, राष्ट्रीय खेल जगत, पुरस्कार एवं सम्मान, आर्थिक परिदृश्य, वैश्विक सूचकांक, अंतरिक्ष कार्यक्रम, संयुक्त युद्धाभ्यास, नियुक्तियां, चर्चित पुस्तकें, महत्वपूर्ण दिवस, उनकी थीम, योजनाएं, मिशन, अभियान जो भी शुरू किए गए इस पूरे महीने में, सम्मेलन, बैठकें, चर्चित व्यक्ति, विज्ञान प्रौद्योगिकी, ऐप और पोर्टल, इन सभी पॉइंट्स को हम कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहला हमारा पॉइंट रहेगा अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य। इसमें पहला पॉइंट बनता है, हाल ही में भारत वर्ष 2024 के लिए अंतर्राष्ट्रीय चीनी संगठन का अध्यक्ष बना है। इस संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इंटरनेशनल शुगर ऑर्गेनाइजेशन, इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? लंदन में इसका मुख्यालय स्थित है और 2024 के लिए भारत बनाया गया है अंतर्राष्ट्रीय चीनी संगठन का अध्यक्ष। नेक्स्ट, FATF यानी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, इसने अपनी जो ग्रे लिस्ट होती है इसके अंदर उनमें से किन देशों को हाल ही में वहाँ से हटाया गया है उसमें से, तो इसमें केमन आइलैंड्स, पनामा, जॉर्डन और अल्बानिया, इन देशों को वहाँ से हटाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र महासभा में इजराइल और हमास के बीच तत्काल संघर्ष विराम के लिए मसौदा प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया है? आंसर राइट है यहाँ पर जॉर्डन के द्वारा इस मसौदा प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया है तत्काल संघर्ष विराम के लिए इजराइल और हमास के बीच में। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने जॉर्डन के संयुक्त राष्ट्र के राजदूत महमूद हमूद ने इस मसौदे प्रस्ताव को प्रस्तुत किया था। नेक्स्ट, हाल ही में तुर्की से भारत आ रहे एक मालवाहक जहाज का अपहरण कर लिया गया था, उस मालवाहक जहाज का क्या नाम है? उसका नाम है गैलेक्सी लीडर। इस नामक एक जहाज था मालवाहक, जिसे कि तुर्की से जो भारत आ रहा था उसका हाल ही में अपहरण कर लिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में यूरोपीय सशस्त्र बलों की संधि से बाहर होने की घोषणा किस देश ने की है? आंसर है रूस। नेक्स्ट, भारत ने इजराइल हमास संघर्ष से अपने नागरिकों को वापस भारत लाने के लिए कौन सा अभियान चलाया था? उस अभियान का नाम है ऑपरेशन अजय, जिसमें कि इजराइल और हमास के संघर्ष में भारतीय नागरिकों को वापस भारत लाने के लिए ऑपरेशन अजय नामक अभियान चलाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार के ने किसके साथ पहले रेल लिंक कोकराझार गेलेफू प्रस्ताव पर सहमत हुए हैं? तो इस रेल लिंक का है भूटान से संबंध है और इसमें असम के कोकराझार को भूटान के सरपंग जिले के गेलेफू से जोड़ने के लिए अट्ठावन किलोमीटर लंबी यह एक रेल लिंक परियोजना है। नेक्स्ट, हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार 2022 में सर्वाधिक पेटेंट आवेदन करने वाला देश कौन सा है? आंसर राइट है चीन।
अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का पिचानवा सदस्य देश हाल ही में कौन सा देश बना है? इंटरनेशनल सोलर अलायंस का पिचानवा सदस्य देश बना है चिली, जिसका मुख्यालय अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का गुरुग्राम हरियाणा है। प्रमुख इसके हैं अजय माथुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में चर्चा में रहा वैश्विक बोगोटा घोषणा का संबंध किससे है? ग्लोबल बोगोटा डिक्लेरेशन, इसका संबंध है रिवर डॉल्फिन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, making our future new direction for human development in Asia and the Pacific report को किसने जारी किया है? इस रिपोर्ट को जारी किया है यूएनडीपी ने, यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के द्वारा इस रिपोर्ट को जारी किया गया था। नेक्स्ट है, एनएमडीसी ने किस देश में अपनी पहली सोने की खान प्रारंभ की है? सोने की पहली खान प्रारंभ की है ऑस्ट्रेलिया में, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में स्थित Mount Celia gold project. Next question है, व्हाइट हाइड्रोजन के भंडार की खोज कहाँ पर की गई है? सफ़ेद हाइड्रोजन की खोज हाल ही में फ्रांस के अंदर की गई है। नेक्स्ट, परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि के अनुसमर्थन को किस देश ने हाल ही में वापस लिया है? इसमें जो कह सकते हैं कि अपन न्यूक्लियर टेस्ट बैन ट्रीटी से अपना अनुसमर्थन किसने वापस लिया है? रूस के द्वारा अपने आप को इससे, इस संधि से बाहर करने की घोषणा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में लिए गए निर्णय के अनुसार सीबीएसई का नया प्रशासनिक कार्यालय भारत के बाहर कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? यूएई में स्थापित किया जाएगा। भारत के केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान के द्वारा यह घोषणा हाल ही में की गई थी। नेक्स्ट पार्ट रहेगा राष्ट्रीय परिदृश्य, जो राष्ट्रीय करंट अफेयर जितने बनते हैं इस पूरे मंथ में उसको इस पार्ट में कवर करते हैं। पहला पॉइंट इसमें, हाल ही में कौन सा राज्य सभी जिलों में हॉल मार्किंग केंद्र खोलने वाला भारत का पहला राज्य बना है? केरल राज्य अपने सभी चौदह जिलों के अंदर हॉल मार्किंग केंद्र खोलने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। नेक्स्ट, भारत की पहली ऊर्ध्वाधर पवन सुरंग कहाँ स्थापित की गई है? हिमाचल प्रदेश में स्थापित की गई है और भारत के सेना के प्रमुख जनरल मनोज पांडे के द्वारा इस सुरंग का उद्घाटन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रही मेबेला वैक्सीन का संबंध किससे है? मेबेला वैक्सीन जो कि खसरा और रूबेला नामक रोग से संबंधित है ये मेबेला vaccine. Next, Gyanodaya express college on wheels से शैक्षिक तीर्थ यात्रा कहाँ प्रारंभ की गई थी? Gyanodaya express college on wheels ये शुरू की गई है जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुजरात सरकार ने किस राज्य को मछली, राज्य मछली घोषित की? कौन सी मछली को? इसका नाम है घोल मछली जिसे कहते हैं, हल्की भूरे कलर की होती है, गोल्डन फिश नाम से इसको बनाया गया है यहाँ पर गुजरात की राज्य मछली घोल मछली। नेक्स्ट, जीआई टैग प्राप्त सी बकथॉर्न का संबंध किस राज्य से है? सी बकथॉर्न जो कि एक फ्रूट है वहाँ का, लद्दाख से संबंधित है सी बकथॉर्न, जिसको हाल ही में जीआई टैग मिला है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, जीआई टैग प्राप्त बेरीनाग चाय का संबंध किस राज्य से है? बेरीनाग टी, उत्तराखंड। वर्ष 2027-28 तक अपनी पहली निर्यात प्रोत्साहन नीति को मंजूरी किसने प्रदान की है? आंसर है महाराष्ट्र के द्वारा अपनी पहली निर्यात प्रोत्साहन नीति को मंजूरी प्रदान की गई है। नेक्स्ट, एक माह में सर्वाधिक 16.1 मिलियन टन का कार्गो संभालने वाला भारत का पहला बंदरगाह कौन सा है? राइट आंसर है मुद्रा बंदरगाह। नेक्स्ट, एनटीपीसी आरईएल की पहली नवीकरणीय योजना दयापार पवन परियोजना का कहाँ प्रारंभ की गई है? दयापार पवन परियोजना गुजरात में शुरू की गई है, गुजरात के कच्छ में, जो कि 50 मेगावाट की यह परियोजना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत में सड़क दुर्घटनाएं 2022 में सर्वाधिक मृत्यु प्रतिशत किस राज्य में रहा सड़क दुर्घटना का? राइट आंसर है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में मृत्यु का प्रतिशत सबसे अधिक 13.4% है। नेक्स्ट, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किस राज्य में पहली बार हेरिटेज ट्रेन का शुभारंभ किया गया है? तो हेरिटेज ट्रेन गुजरात में शुरू की गई है हाल ही में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोजन उत्पादन करने वाला बैक्टीरिया की खोज कहाँ पर की गई है? हाइड्रोजन उत्पादन करने वाला बैक्टीरिया की खोज महाराष्ट्र में की गई है। नेक्स्ट, मेरा हाउ चोंगबा उत्सव का आयोजन किस राज्य में किया जाता है? मेरा हाउ चोंगबा उत्सव का आयोजन मणिपुर में हाल ही में किया गया है। नेक्स्ट, सिंगूर संयंत्र विवाद जो कि हाल ही में चर्चा में रहा था, इसका संबंध किस राज्य से है? सिंगूर संयंत्र विवाद, इसका संबंध है पश्चिम बंगाल से। नेक्स्ट, राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड गठित किया गया है देश में। और सर्वाधिक हल्दी उत्पादक राज्य की श्रेणी में पहला राज्य कौन सा है? महाराष्ट्र। भारत में सर्वाधिक हल्दी उत्पादक राज्य महाराष्ट्र है। नेक्स्ट पर रहेगा पुरस्कार एवं सम्मान। पहला पॉइंट बनता है, हाल ही में बहत्तरवीं मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब किसने जीता है? बहत्तरवीं मिस यूनिवर्स 2023 इसका खिताब जीता है शेनिस पालासियोस ने, और जो कि निकारागुआ की एक टीवी होस्ट और मॉडल हैं। 2022 में आर बोनी गैब्रियल थी जिन्होंने उनको ताज पहनवाया। नेक्स्ट, फ्रांसीसी award Chevalier dans l'Ordre des Arts et des Lettres नामक एक अवार्ड है जिसे किस भारतीय अभिनेत्री को सम्मानित किया गया है? राइट आंसर है ऋचा चड्ढा। नेक्स्ट, वैश्विक शिक्षक पुरस्कार 2023 ग्लोबल टीचर अवार्ड 2023 किसको दिया गया है? ये दिया गया दीप नारायण नायक को दिया गया है, पश्चिम बंगाल के एक अध्यापक हैं। नेक्स्ट, यूएनडब्ल्यूटीओ की केस स्टडीज की सूची में किस राज्य के रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म मिशन को शामिल किया गया है? यूएनडब्ल्यूटीओ यानी कि संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन, केरल के इस रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म मिशन को इसमें शामिल किया गया है। नेक्स्ट, नासा इम्पैक्ट प्लैनेट पुरस्कार किसे दिया गया है? नासा इम्पैक्ट प्लैनेट पुरस्कार दिया गया है डॉक्टर सुजीत रॉय को। नेक्स्ट, सर्वश्रेष्ठ कॉमेडी श्रेणी में अंतर्राष्ट्रीय एमी पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? राइट आंसर है वीर दास।
अगला क्वेश्चन है, ईट राइट स्टेशन प्रमाणन प्राप्त करने वाला हाल ही में रंगिया रेलवे स्टेशन और मारियानी रेलवे स्टेशन दोनों ही किस राज्य के हैं, संबंधित हैं? आंसर राइट है असम। असम से संबंधित दोनों ही रंगिया और मारियानी रेलवे स्टेशन, जिनको ईट राइट स्टेशन प्रमाण पत्र दिया गया है। नेक्स्ट पॉइंट, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2022 जिसकी घोषणा 2023 में की गई थी, इसको दिया गया है एक दो संस्थाओं को दिया गया, जिसमें इंडियन मेडिकल एसोसिएशन आईएमए और भारतीय प्रशिक्षित नर्स एसोसिएशन टीएनएआई, इन दोनों को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीसी के क्रिकेट हॉल ऑफ फेम में हाल ही में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर का क्या नाम है? आईसीसी के क्रिकेट हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाली पहली महिला क्रिकेटर बनी है डायना एडुलजी और उनके साथ साथ वीरेंद्र सहवाग को भी आईसीसी के क्रिकेट हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। नेक्स्ट, ब्रिटिश अकादमी पुस्तक पुरस्कार 2023 के लिए किसे चुना गया है? ब्रिटिश अकादमी पुस्तक पुरस्कार 2023 के लिए चुना गया है नंदिनी दास को। Courting India, England, Mughal India and the origins of empire नामक इनकी पुस्तक के लिए दिया गया इनको। नेक्स्ट, यूएनईपी ने चैंपियंस ऑफ द अर्थ पुरस्कार 2023 के लिए किसको चुना है? चैंपियंस ऑफ द अर्थ 2023 के लिए पाँच जनों को दिया गया, जिसमें जोसेफिना बेलमोंटे जो फिलीपींस की है, पंडाको एलन मैकार्थर पुर्तगाल के हैं, Jose Manuel Moller Spain, Blue Circle जो कि चीनी कंपनी है, और वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद जो कि दक्षिण अफ्रीका का है, इन पाँचों को ही दिया गया है चैंपियंस ऑफ द अर्थ पुरस्कार 2023। नेक्स्ट, आज़ादी का अमृत महोत्सव पुरस्कार किस राज्य या केंद्र शासित राज्य को दिया गया है? आज़ादी का अमृत महोत्सव पुरस्कार दिया गया है जम्मू कश्मीर को। इसके बाद दूसरे स्थान पर है गुजरात और तीसरे स्थान पर हरियाणा और राजस्थान दोनों संयुक्त रूप से है। अगला क्वेश्चन है, यूनेस्को के सृजनात्मक शहरों की सूची में किसे शामिल किया गया है? यूनेस्को की सृजनात्मक शहरों की सूची यानी कि क्रिएटिव जो शहरों की सूची है, जिसके अंदर कोझिकोड और ग्वालियर दोनों को यहाँ शामिल किया गया है। नेक्स्ट, दूसरा रोहिणी नायर पुरस्कार 2023 किसे दिया गया है? दूसरा रोहिणी नायर पुरस्कार 2023 दिया गया दीनानाथ राजपूत को। नेक्स्ट, आठवीं बार बैलन डी'ओर पुरस्कार से किस फुटबॉल खिलाड़ी को सम्मानित किया गया है? आंसर राइट है लियोनेल मेसी। लियोनेल मेसी के पास सर्वाधिक बैलन डी'ओर अवार्ड है, जिन्होंने आठ बार जीते हैं इस अवार्ड को। नेक्स्ट पार्ट आएगा खेल परिदृश्य। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों की पदक तालिका में शीर्ष स्थान किसे मिला था? सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों की पदक तालिका में शीर्ष स्थान मिला महाराष्ट्र को, जो कि 80 स्वर्ण पदकों के साथ कुल 228 पदक जीते थे इसने, और इस सूची में पहले स्थान पर रहा। इनका आयोजन गोवा में किया गया था। नेक्स्ट, अल्बानिया में आयोजित अंडर 23 कुश्ती में विश्व चैंपियन बनने वाली भारत की पहली महिला पहलवान कौन बनी है? अंडर 23 चैंपियनशिप में आ, महिला पहलवान बनी है रितिका हुड्डा।
नेक्स्ट, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन जो कि गुजरात गोवा में किया गया था, पहले स्थान पर महाराष्ट्र रहा था उसमें, उसके आधिकारिक प्रायोजक कौन था? ऑफिशियल स्पॉन्सर यहाँ पर था पेटीएम। नेक्स्ट, हाल ही में आयोजित हुए एक दिवसीय क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 में विश्व का सबसे तेज शतक किसने लगाया था? विश्व कप का सबसे तेज शतक आज तक का रिकॉर्ड तोड़ा गया था ग्लेन मैक्सवेल के द्वारा, जिन्होंने कि 40 गेंदों में वर्ल्ड कप में अपनी शतक बनाया था नीदरलैंड के खिलाफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आयोजित किए गए पैरा एशियाई खेल 2023 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं और कौन से स्थान पर रहा? पैरा एशियाई खेल झांगझाऊ चीन में किए गए थे, जिसके अंदर भारत ने कुल 111 पदक भारत ने जीते थे और भारत ने पांचवा स्थान प्राप्त किया था। नेक्स्ट, केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने पहली बार कौन से खेलों के आयोजन की घोषणा की है? पहली बार खेल होने वाले हैं खेलो इंडिया पैरा गेम्स, ठीक है, और इसके शुभंकर हैं उज्ज्वला, ये देख सकते हैं स्क्रीन पर आप, और इन खेलों में पहले स्थान पर हरियाणा रहा था। नेक्स्ट, 2024 में होने वाले अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? 2024 में होने वाले अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप की मेजबानी श्रीलंका से हटाकर दक्षिण अफ्रीका को दी गई है। पहले श्रीलंका में होना था, लेकिन अब दक्षिण अफ्रीका में स्थानांतरित कर दी गई है। नेक्स्ट, पंकज आडवाणी ने 26वीं बार विश्व बिलियर्ड्स चैंपियनशिप का खिताब जीता है। राइट आंसर है कतर, कतर में। नेक्स्ट, आईसीसी पुरुष एक दिवसीय क्रिकेट 2023 का खिताब किस टीम ने जीता था? आईसीसी पुरुष एक दिवसीय क्रिकेट वर्ल्ड कप का खिताब ऑस्ट्रेलिया ने भारत को फाइनल में हराकर जीता था। इस मैच के मैन ऑफ the match रहे थे Travis Head, man of the series रहे थे विराट कोहली। सर्वाधिक रन बनाए गए थे विराट कोहली के द्वारा और सर्वाधिक विकेट मोहम्मद शमी ने लिए थे। नेक्स्ट, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों के आयोजन में सर्वश्रेष्ठ पुरुष एथलीट का अवार्ड किसको दिया गया था? सर्वश्रेष्ठ पुरुष एथलीट का अवार्ड दिया गया था श्री हरि नटराज को, जिन्होंने, जो कि कर्नाटक के एक तैराक हैं। श्री हरि नटराज आठ स्वर्ण पदक, एक रजत, एक कांस्य पदक, कुल दस मेडल जीते थे और सर्वश्रेष्ठ एथलीट का अवार्ड इन्होंने जीता था। नेक्स्ट, टी ट्वेंटी प्रतियोगिता सईद मुश्ताक अली ट्रॉफी को हाल ही में पहली बार किसने जीता है? सईद मुश्ताक अली ट्रॉफी को जीता है पंजाब के द्वारा। नेक्स्ट, हाल ही में आयोजित सुल्तान जौहर कप 2023 में भारतीय हॉकी टीम ने कौन सा पदक जीता था? सुल्तान जौहर कप, इसमें भारत ने कहाँ से पदक जीता था यहाँ पर? नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में टाइम आउट होने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में टाइम आउट होने वाले पहले खिलाड़ी बने हैं एंजेलो मैथ्यूज। नेक्स्ट, दक्षिण कोरिया में आयोजित एशियाई निशानेबाजी प्रतियोगिता में भारत पदक तालिका में कौन से स्थान पर है? एशियाई निशानेबाजी प्रतियोगिता में जो कि दक्षिण कोरिया में आयोजित की गई थी, भारत इसमें दूसरे स्थान पर रहा था। पहले स्थान पर चीन है तैंतीस स्वर्ण पदकों के साथ।
नेक्स्ट, सचिन तेंदुलकर की प्रतिमा का अनावरण कहाँ पर किया गया है? सचिन तेंदुलकर की प्रतिमा का अनावरण मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में किया गया था। चित्रकार मूर्तिकार प्रमोद कांबले के द्वारा इस, इस मूर्ति को बनाया गया है। नेक्स्ट पार्ट है नियुक्तियां यानी अपॉइंटमेंट्स। हाल ही में फिक्की के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? FICCI यानी कि फिक्की, इसके अध्यक्ष बने हैं Anish Shah. Next, special protection group SPG के निदेशक कौन बने हैं? SPG के डायरेक्टर बने हैं हाल ही में आलोक शर्मा। नेक्स्ट, भारत के मुख्य सूचना आयुक्त के पद पर किसको नियुक्त किया गया है? चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर बने हैं Hiralal Samariya. Next, WHO के दक्षिण पूर्व एशियाई कार्यालय की क्षेत्रीय निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? क्षेत्रीय निदेशक बनी है साइमा वाजिद। WHO का मुख्यालय है जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट, योजनाएं, कार्यक्रम, मिशन या अभियान जो भी इस पूरे मंथ में शुरू किए गए हैं या जो भी पहल इनिशिएटिव शुरू किए गए हैं उनके बारे में इस पार्ट में कवर करते हैं। हाल ही में अग्नि पहल किसने प्रारंभ की है? AGNI यानी आयुर्वेद ज्ञान निपुण्य इनिशिएटिव, ये शुरू की गई है केंद्रीय आयुर्वेद विज्ञान अनुसंधान परिषद के द्वारा। नेक्स्ट पॉइंट है, मिशन महिला सारथी का शुभारंभ कहाँ किया गया है? मिशन महिला सारथी का शुभारंभ उत्तर प्रदेश में किया गया है। इसके अंदर कुछ बसें जो चलाई जाएंगी, BS6 बस, जिनको कि उनका संचालन महिलाओं के द्वारा किया जाएगा, जिसमें ड्राइवर और कंडक्टर दोनों ही महिलाएं होंगी। नेक्स्ट, समुद्र की समुद्र की पारिस्थितिकी को मजबूत करने के लिए प्रोजेक्ट डॉल्फिन किसने लॉन्च किया है? प्रोजेक्ट डॉल्फिन लॉन्च किया गया है तमिलनाडु सरकार के द्वारा। नेक्स्ट, जल के लिए महिलाएं और महिलाओं के लिए जल अभियान किस मंत्रालय ने लॉन्च किया है? Water for women and women for water campaign को शुरू किया गया है आवास और शहरी मंत्रालय यानी कि ministry of housing and urban affairs. Next, project Kusha का संबंध किससे है? प्रोजेक्ट कुशा का संबंध है DRDO से, जो कि एक वायु रक्षा प्रणाली है, project Kusha. Next, doctor Puneet Rajkumar Hriday Jyoti Yojana किस राज्य ने प्रारंभ की है? डॉक्टर पुनीत राजकुमार हृदय ज्योति योजना कर्नाटक राज्य के द्वारा शुरू की गई है। नेक्स्ट, हाल ही में चर्चा में रहा ऑपरेशन बाइसन का संबंध किससे है? ऑपरेशन बाइसन का संबंध लद्दाख से है। 1948 में ऑपरेशन बाइसन के दौरान भारतीय सैनिकों के वीरतापूर्ण कार्यों को श्रद्धांजलि देने के लिए एक स्मारक बनाया गया है। नेक्स्ट, मुख्यमंत्री मत्स्य संपदा योजना को किसने मंजूरी प्रदान की है? मुख्यमंत्री मत्स्य संपदा योजना उत्तराखंड के द्वारा इसको मंजूरी दी गई है। मत्स्य पालन को बढ़ावा देने के लिए मुख्यमंत्री मत्स्य संपदा योजना शुरू की गई है। नेक्स्ट पार्ट है दिवस एवं जो भी उसकी थीम रही है, इंपॉर्टेंट डेज और उनकी थीम। पहला पॉइंट है संविधान दिवस हाल ही में कब मनाया गया है?
राइट आंसर है 26 नवंबर को मनाया गया है संविधान दिवस। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास के दिन संविधान को औपचारिक रूप से स्वीकार किया गया था। उसके बाद 26 जनवरी 1950 को इसको लागू कर दिया गया था। नेक्स्ट, आयुर्वेद दिवस कब मनाया गया है? आयुर्वेद दिवस नेशनल आयुर्वेदा डे मनाया गया है 10 नवंबर को। थीम इसकी रखी गई थी एक स्वास्थ्य के लिए Ayurveda, Ayurveda for one health. Next, अंतर्राष्ट्रीय बायोस्फीयर रिजर्व दिवस कब मनाया गया है? इंटरनेशनल बायोस्फीयर रिजर्व डे ये मनाया गया है 3 नवंबर को। भारत में वर्तमान में 18 अधिसूचित बायोस्फीयर रिजर्व हैं। नेक्स्ट, राष्ट्रीय एकता दिवस 2023 कब मनाया गया है? नेशनल यूनिटी डे 2023 ये मनाया गया है 31 अक्टूबर को। नेक्स्ट, संयुक्त अभ्यास और जो भी ऑपरेशंस चले थे, भारत कजाकिस्तान की थल सेना और वायु सेनाओं के बीच कौन सा युद्ध अभ्यास हुआ था? राइट आंसर है काजिंद युद्ध अभ्यास, जो कि उमरोई मेघालय में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट, भारत नेपाल ने कौन सा संयुक्त युद्धाभ्यास किया हाल ही में? भारत और नेपाल का युद्धाभ्यास होता है सूर्य किरण, इसका आयोजन पिथौरागढ़ उत्तराखंड में किया गया था। नेक्स्ट, भारत यूएसए का वज्र प्रहार संयुक्त अभ्यास का आयोजन कहाँ किया गया था? वज्र प्रहार, इसका आयोजन मेघालय में किया गया था, उमरोई मेघालय में। नेक्स्ट, भारत और बांग्लादेश ने संयुक्त अभ्यास बोंगो सागर 2023 और समन्वित गश्त कॉर्पोरेट का आयोजन कहाँ पर किया था? बोंगो सागर 2023 भारत और बांग्लादेश का अभ्यास है, विशाखापट्टनम में इसका आयोजन किया गया था। नेक्स्ट, भारतीय वायुसेना का पूर्वी आकाश अभ्यास का आयोजन कहाँ पर किया गया है? पूर्वी आकाश अभ्यास इसका आयोजन किया गया है शिलोंग में। नेक्स्ट, भारतीय नौसेना की सबसे बड़ी नौकायन चैंपियनशिप रेगाटा का आयोजन कहाँ पर किया गया था? भारतीय नौसेना की सबसे बड़ी नौकायन चैंपियनशिप रेगाटा, इसका आयोजन महाराष्ट्र में किया गया था। नेक्स्ट पार्ट आएगा पुस्तकें और उनके जो भी लेखक रहे थे, इंपॉर्टेंट बुक्स। हाल ही में प्रकाशित आत्मकथा शेर जिसने चांदनी पी ली है, ये किसकी आत्मकथा है? एक राइट आंसर है भारत के इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथ की यह आत्मकथा है, ऑटोबायोग्राफी है। नेक्स्ट, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी ऐप्स और पोर्टल जो भी लॉन्च किए गए हैं। भारत की पहली सैटेलाइट आधारित गीगाबिट ब्रॉडबैंड सेवा कौन सी है? इसका राइट आंसर है जियो स्पेस फाइबर। नेक्स्ट, विश्व का पहला एआई ह्यूमनॉइड रोबोट सीईओ कौन सा बना है? Artificial intelligence humanoid robot Mika. Next, NASA ने सुपरनोवा अवशेष सिग्नल लूप का अध्ययन करने के लिए कौन सा मिशन लॉन्च किया है? राइट आंसर इसका है इन्फ्यूज मिशन। इसका पूरा नाम हो जाएगा integral field ultraviolet spectroscopic experiment, INFUSE mission जिसे कहते हैं। नेक्स्ट, हाल ही में चर्चा में रहा प्रचंड का संबंध किससे है? प्रचंड यह एक हेलीकॉप्टर था जिसका नाम है प्रचंड, जो कि भारत का पहला स्वदेशी बहुउद्देशीय लड़ाकू हेलीकॉप्टर है, जिसे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा तैयार किया गया है।
नेक्स्ट हाल ही में चर्चा में रहा क्यूबसेट उपग्रह S S A M U S A T किस विश्वविद्यालय से संबंधित है? अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, जो कि अपना खुद का एक सैटेलाइट लॉन्च करने वाला है। नेक्स्ट पार्ट है सम्मेलन एवं बैठकें। संयुक्त राष्ट्र फोरम ऑन फॉरेस्ट का आयोजन कहाँ पर किया गया था? आयोजन किया गया देहरादून में। United Nations Forum on Forest. Next, पहला ग्लोबल प्रोफेशनल अकाउंटेंट्स कन्वेंशन का आयोजन कहाँ पर किया गया था? First global professional accountants convention का आयोजन गांधीनगर गुजरात में किया गया था। थीम इसकी रखी गई थी connecting the globe creating value. Next, राष्ट्रीय मानवाधिकार संस्थानों का चौदहवां अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया था? Fourteenth international conference of national human rights Copenhagen Denmark में आयोजन किया गया था इसका। नेक्स्ट, पहली इंडस एक्स निवेश बैठक का आयोजन कहाँ पर किया गया है? इसका आयोजन नई दिल्ली में किया गया था। America Bharat America defence acceleration ecosystem इसका पूरा नाम है। नेक्स्ट, फेमस पर्सनैलिटीज, पहला पॉइंट इसमें है, हाल ही में भारत के सीएजी गिरीश चंद्र मुर्मू को किस लेखा परीक्षक पैनल का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है? इनको यूएनओ के परीक्षक पैनल का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है। नियंत्रक और महालेखा परीक्षक हैं गिरीश चंद्र मुर्मू को। नेक्स्ट, एसबीआई के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? एसबीआई के ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं एम एस धोनी। नेक्स्ट, बीबीसी की 100 सबसे प्रेरक और प्रभावशाली महिलाओं की सूची में कौन कौन भारतीय शामिल हुई हैं? इसके अंदर भारतीय अभिनेत्री दिया मिर्जा, हरमनप्रीत कौर क्रिकेटर, आरती कुमार राव और जैतुमना तेंजिन पाल्मो। नेक्स्ट, भारत के सुप्रीम कोर्ट की पहली पूर्व महिला न्यायाधीश का निधन हाल ही में, उनका क्या नाम है? राइट आंसर है मीरा साहिब फातिमा बीवी। नेक्स्ट, आईसीसी ने किस देश के क्रिकेट खिलाड़ी मार्लन सैमुअल्स पर छह वर्ष का प्रतिबंध लगाया है? वेस्टइंडीज के खिलाड़ी हैं मार्लन सैमुअल्स, उनके ऊपर छह वर्ष का प्रतिबंध लगाया गया है। नेक्स्ट, भ्रष्टाचार के आरोपों के चलते किस देश के प्रधानमंत्री एंटोनियो कोस्टा ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? एंटोनियो कोस्टा जो कि पुर्तगाल के प्रधानमंत्री हैं, पुर्तगाल के प्रधानमंत्री Antonio Costa. Next, Time magazine ने किससे अपनी कवर स्टोरी में जगह दी है हाल ही में? बांग्लादेशी पीएम शेख हसीना को यहाँ पर कवर स्टोरी में जगह दी गई है। नेक्स्ट, हाल ही में दिवंगत हुए जलवायु वैज्ञानिक और नोबेल पुरस्कार विजेता सलीम उल हक का संबंध किस देश से है? सलीम उल हक का संबंध है बांग्लादेश से। ठीक है दोस्तों, ये था हमारा घटना चक्र करंट अफेयर मैगजीन का जनवरी 2024 का सार संग्रह का वीडियो। अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो जरूर लाइक कर देना, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चैनल पर नए हैं तो पीडीएफ का लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें, जहाँ सारे पीडीएफ्स के लिंक अवेलेबल रहते हैं, जरूरी इन्फॉर्मेशन वहाँ अवेलेबल रहती है। इसके अलावा पीडीएफ परचेज स्टोर है इंस्टा मोजो पर, जिस पर आप जाके किसी पीडीएफ को कभी भी जाके परचेज करके चैनल को फाइनेंशियल हेल्प भी कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में। धन्यवाद।